Part seven की स्टार्टिंग में जब विन किसी काम से घर के बाहर जाता है तो विन के जाते ही वाननांग विन के साइड में जाकर उसके बहुत सारे स्नैक्स और फ्रूट्स लेकर खाने लगती है कि तभी डोर बेल बजती है, जिससे वान्यांग विन समझकर घबरा जाती है। जब वो बाहर आती है तो वहाँ पर लुकपिट होता है, जो कि अपने बॉयफ्रेंड से ब्रेकअप होने की वजह से रो रहा होता है। वान्यांग उसे चुप कराते हुए अपने घर लेकर जाती है और उसे काफ़ी समझाने की कोशिश करती है, लेकिन तभी बाहर से विन अपने घर आ जाता है। विन को अचानक से घर पर देखकर वान्यांग जल्दी से विन की साइड से अपनी साइड आ जाती है और लुकपिट को भी जल्दी से अपने साइड आने के लिए कहती है, पर विन काफ़ी ज़्यादा गुस्से में होता है और वान्यांग को अकेले में ले जाकर उसके ऊपर चिल्लाने लगता है कि मैंने तुमसे कहा था ना कि इस घर में कोई भी नहीं आना चाहिए, अब तुम्हारा ये फ्रेंड जाकर सभी को बता देगा कि मैं इसी घर में रहता हूँ। वान्यांग विन को काफ़ी समझाने की कोशिश करती है, पर विन उसकी एक नहीं सुनता। तो वान्यांग ये प्रॉमिस करती है कि लुकपिट तुम्हारे इस घर में रहने के बारे में किसी को भी नहीं बताएगा, जिसके लिए विन बड़ी मुश्किल से मान जाता है। उन दोनों की ये सभी बातें लुकपिट भी सुन रहा होता है और उन दोनों के वहाँ पर आने पर वो कहता है कि फिक्र मत करो, मैं आपके बारे में किसी को भी नहीं बताऊंगा। जिसके बाद विन के डर से वान्यांग उसे ज़बरदस्ती अपने घर से निकाल देती है। थोड़ी देर बाद में विन से मिलने के लिए टॉम आता है। टॉम विन को अपने साथ कुछ डिस्कस करने के लिए ले जाता है, पर वान्यांग उन दोनों की बातें सुनने के लिए हर बार बीच में टपक जा रही होती है, जिससे इरिटेट होकर दोनों टॉम के कैफे जाने के लिए निकलते हैं ताकि वान्यांग उनकी बातें ना सुन पाए। लेकिन वान्यांग भी उन दोनों के साथ कैफे जाने की काफ़ी जिद करने लगती है, तो विन उसे मना करते हुए घर पर रहने के लिए कहकर चला जाता है। वेल, अगले सीन में टॉम के कैफे में मिडी मेसा को उसका फ़ोन वापस करता है और यहाँ पर मेसा फिर से मिडी से रूडली बात करने लगती है, जिससे मिडी मेसा की बातों को इग्नोर करके वहाँ से जाने लगता है। तो मेसा भी उसके पीछे जाने लगती है, लेकिन वो अपनी हाई हील्स की वजह से नीचे गिर जाती है, जिसे देखकर मिडी उसके पास जाता है और उसे उठाकर अपने कार तक ले जाने लगता है ताकि वो फर्स्ट एड बॉक्स से मेसा के पैरों का ट्रीटमेंट कर सके। मेसा को बाहों में उठाकर ले जाते हुए उसी टाइम टॉम के कैफे जा रहा विन देख लेता है, जिससे विन अपनी पास्ट के दिनों को याद करने लगता है कि जब विन मेसा के घर के बाहर उसका वेट कर रहा होता है, पर मेसा को किसी दूसरे के साथ देखकर विन का दिल पूरी तरह से टूट जाता है और आज दोबारा से मेसा को किसी और के साथ देखकर विन को काफ़ी बुरा फील होता है।
कैफे में टॉम विन को एक मूवी का स्क्रिप्ट देता है। विन उसे मूवी करने से साफ मना भी करता है, लेकिन टॉम के काफ़ी ज़्यादा समझाने पर वो मान जाता है। वहीं दूसरे सीन में मिडी मेसा के घर पर उसके पैरों की काफ़ी अच्छी तरह से ट्रीटमेंट करता है, जिसके बाद मेसा उससे कहती है कि मुझे पता है कि तुमने मेरे पर्स को पानी में गिराया है क्योंकि उसके अंदर रखे प्रोडक्ट भीग चुके थे। और फिर मेसा मिडी को इमोशनल होने की एक्टिंग करती है कि वो पर्स मुझे मेरे डैड ने दिया था जो कि अब इस दुनिया में नहीं है। ये सुनकर मिडी मेसा के जाल में फंस जाता है और उस पर्स के बदले तीन महीनों के लिए मेसा जो कुछ भी कहेगी वो करने के लिए मान जाता है। रात में वानंग विन के आने का वेट करते हुए हॉल में ही सो गई होती है। जब विन घर आता है तो वो मेसा का गुस्सा वानंग पर निकालते हुए उससे रूडली बात करने लगता है, जिससे वानंग अपसेट होकर वहां से चली जाती है। अगले दिन जब वानंग लुकपिट के साथ होती है तभी एक आदमी आकर उससे टकरा जाता है और वानंग को सॉरी कहते हुए बातों ही बातों में उसे एक मॉडलिंग एजेंसी का कार्ड देता है, जिससे वानंग खुश होकर उसे अपना नंबर दे देती है, जिसके ऐसा करने पर लुकपिट उसे डांटने लगता है, पर वानंग तो सुपरस्टार बनने के बारे में ही सोचकर काफ़ी खुश हो जाती है। वेल, अगले सीन में मेसा विन को कॉल करके उसे मिलने के लिए बुलाती है, जिसके लिए विन मान जाता है कि तभी वहां पर वानोंग आती है, जिसके बाद विन वानोंग के पास जाकर उससे बात करने की कोशिश करता है, लेकिन वानोंग कल रात की वजह से उससे अच्छे से बात नहीं करती, जिसके बाद विन बार बार उसे कल रात के लिए सॉरी बोलते हुए एक मदद करने के लिए कहता है, जिसके लिए वानोंग पहले तो थोड़ा एटीट्यूड दिखाने लगती है, पर बाद में वो मान जाती है। रात में विन मेसा से मिलने होटल आया हुआ होता है, जहां मेसा विन से इधर उधर की बातें करने लगती है, तो विन उसे सीधा पॉइंट पर आने के लिए कहता है कि तभी वहां पर एंट्री होती है वानयोंग की, जिसके बाद विन वानयोंग को मेसा से अपनी गर्लफ्रेंड बताकर इंट्रोड्यूस करवाता है, जिससे मेसा काफ़ी शौक हो जाती है। एंड then win वानोंग के साथ उसका हाथ पकड़कर वहां से चला जाता है और मेसा उन्हें देखते ही रह जाती है। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल Dimple Drama two को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस करो गाइस, ताकि आपको हमारी न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। और अगर वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक, कमेंट और शेयर करना भी मत भूलना। Thank you.
वेल, घर आने के बाद वानोंग विन का स्क्रिप्ट वहां पर रखा हुआ देख उसे पढ़ते हुए बहुत ही ज़्यादा खराब एक्टिंग करने लगती है, जिसे देखकर विन का मुंह खुला का खुला ही रह जाता है और वो परेशान होकर वानोंग से उसकी एक्टिंग बंद करने के लिए कहता है और कहता है कि तुम इतनी गंदी एक्टिंग करती हो जिससे तुम सुपरस्टार तो क्या एक साइड रोल एक्ट्रेस भी नहीं बन पाओगी। विन की बातों से वानोंग चिढ़ जाती है और विन को स्क्रिप्ट पढ़कर अपनी एक्टिंग दिखाने के लिए कहती है, जिसके बाद दोनों घर के बाहर लिखी हुई स्क्रिप्ट की एक्टिंग करने लगते हैं, जहां विन उसकी एक्टिंग देखकर हंसने लगता है, जिसके बाद वो अपनी लाइन बोलते हुए वानोंग के काफ़ी क्लोज आ जाता है और उन दोनों की किस होने ही वाली होती है कि इसी के साथ पार्ट सेवन की एंडिंग हो जाती है।